बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Fiaz Waheed. Viewers, Bootstrap का लास्ट लेक्चर हमने वाइंड अप किया था। Bootstrap बटन्स को हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया था दो तीन लेक्चर में। नेक्स्ट आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने जा रहे हैं बटन ग्रुप को, कि बटन ग्रुप किस तरीके से हम क्रिएट करते हैं और Bootstrap ने इसके लिए कौन कौन सी क्लासेस हमें डिफाइन करके दी हैं। अच्छा, सबसे पहले अगर इसकी डेफिनेशन को देखा जाए तो हमारे पास ये डेफिनेशन है बटन ग्रुप क्या आ, क्या है, उसकी एक छोटी सी डेफिनेशन आपको यहाँ पे नज़र आ रही है। Group a series of buttons together on a single line with the button group. ठीक है, आप क्या कर सकते हैं, बटन ग्रुप के जरिए सीरीज ऑफ बटन्स को यानी कि मल्टीपल बटन्स को आप एक सिंगल लाइन में ग्रुप की फॉर्म में शो करवा सकते हैं। And super power with them with JavaScript, और जावास्क्रिप्ट को यूज़ करते हुए आप उस पर जो भी फंक्शनैलिटी वगैरह अप्लाई करना चाहते हैं उसको आप कर सकते हैं। अच्छा, नेक्स्ट चलते हैं बेसिक एग्जांपल की तरफ कि बटन ग्रुप को क्रिएट किस तरीके से किया जाता है। आपको यहाँ पे तीन बटन यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, ठीक है, उनको एक ग्रुप की फॉर्म में आपको यहाँ पे, जैसा कि नॉर्मली ये ऊपर मैंने लास्ट टाइम भी बताया था कि ये आपको एक नेविगेशन बार या मेन्यू बार नज़र आ रही है। इन बटन ग्रुप को आप यूज़ करते हुए इस तरीके से नेविगेशन बार या मेन्यू बार भी क्रिएट कर सकते हैं। अच्छा, सबसे पहले तो मैं ये जस्ट थ्री जो बटन्स हैं इनको यहाँ से कॉपी करता हूँ। ग्रुप की फॉर्म में इसको हम बाद में करते हैं। सिंपल ये हमारे पास फॉर एग्जांपल तीन बटन हैं, यहाँ पे अगर हम इसको पेस्ट कर लें, सेकेंडरी यहाँ पे प्राइमरी कर लेते हैं, चलें ठीक है, ऐसे ही इसको सेव करते हैं। अच्छा, यहाँ पे अब क्या है, बटन का टैग यूज़ किया गया है, type is equal to button दी गई है और क्लास यहाँ पे आपको दो क्लासें नजर आ रही हैं, एक बटन की और एक बटन सेकेंडरी की। और यहाँ पे टेक्स्ट वगैरह दे दिया गया है, लिडल सॉरी लेफ्ट, मिडल और राइट। इसको सेव करके अगर हम यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो हमारे पास इस तरीके से तीन बटन नज़र आ जाएंगे। ठीक है, ये आपको नॉर्मल तीन बटन नज़र आ रहे हैं। अच्छा, इसका टेक्स्ट हम चलें ऐसे ही रहने दें। ये तीन बटन आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, लेफ्ट, मिडल और राइट के नाम से, और इनके दरमियान आपको स्पेस भी नज़र आ रही है। नॉर्मल जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में बटन क्रिएट किए थे, ये वैसे बटन्स हैं। अब हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इसको बटन ग्रुप की फॉर्म में ले जाएं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम क्लास यहाँ पे एक नई क्लास यूज़ करेंगे। इसको अगर मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, कोड खुद लिखने की बजाय टाइम की बचत करते हुए मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट सिंपल कर रहा हूँ। ठीक है, इसको डिव को यहाँ पे आपने क्लोज कर लेना है, ये वाली डिव बेसिकली।
अच्छा, यहाँ पे क्या हुआ है, एक डिव मैंने यूज़ की, एक्स्ट्रा डिव, और उस डिव के ऊपर मैंने एक क्लास यूज़ की है बटन ग्रुप के नाम से, ठीक है। एक नई क्लास है जो कि हमने पहले यूज़ नहीं की हुई, बटन ग्रुप के नाम से हम एक क्लास यूज़ करेंगे। और रोल हमने यहाँ पे इसको दे दिया है कि ये ग्रुप है, और एरिया लेबल हमने यहाँ पे इसको कुछ भी यहाँ पे आप लेबल दे सकते हैं, for example button group example, जो भी आप यहाँ पे लेबल यूज कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे एरिया लेबल का एट्रीब्यूट यूज किया गया है, आप यहाँ पे एरिया लेबल बाय का एट्रीब्यूट भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल में उसने यूज किया, यहाँ पे जैसा कि आपको ये बता रहा है कि हमने यहाँ पे एरिया लेबल को यूज किया है, आप एरिया लेबल्ड बाय भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, आपकी अपनी मर्जी है, आप जिस तरीके से इसको यूज करना चाहते हैं। अच्छा, अब इसको मैं सेव करता हूँ। सेव करने के बाद अगर मैं यहाँ पे ब्राउजर में रिफ्रेश करता हूँ तो ये सिंपल बटन थे। अब देखते हैं कि ये ग्रुप की फॉर्म में, जैसा कि आप कह सकते हैं एक मेन्यू बार या एक नेविगेशन बार जिसको हम कहते हैं, उस फॉर्म में आपको यहाँ पे बटन नजर आ रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अगर मैं यहाँ पे ये बटन ग्रुप की जो क्लास है इसको यहाँ से रिमूव कर देते हैं और इसको सेव करके रिफ्रेश करते हैं तो अब देखते हैं कि हमारे पास ये नॉर्मल बटन आ जाते हैं। तो मतलब ये है कि ये जो हम क्लास यूज़ कर रहे हैं बेसिकली बटन ग्रुप की, ये वाली जो क्लास है ये क्लास स्टाइलिंग कर रही है, जो भी Bootstrap ने इसकी प्रॉपर्टीज डिफाइन की हैं, जो कि इसको इस तरीके से बटन्स को एक ग्रुप की फॉर्म में बना देती है। अच्छा, यहाँ पे अगर मैं मज़ीद बटन्स को कॉपी कर लेता हूँ, दो बटन्स और हमने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लिए हैं फॉर एग्जांपल, और इसकी हेडिंग्स चेंज कर लें। इन सब के साथ साथ प्रैक्टिस करें, जब इनकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो फिर आप कंप्लीट Bootstrap का जो टेम्पलेट है उसको आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं और Bootstrap के जो नए टेम्पलेट्स हैं आप खुद से भी क्रिएट कर सकते हैं, अगर तो आप इन क्लासेस का आइडिया अगर आपको होगा, ठीक है। इसको इस तरीके से हम रिफ्रेश करते हैं तो हमारे पास इस तरीके से, जैसा कि नॉर्मली आप वेबसाइट पे देखते हैं, जैसा कि आपको Bootstrap की ही वेबसाइट पे यहाँ पे एक नेविगेशन बार या मेन्यू बार यहाँ पे नजर आ रही है। तो बेसिकली आप बटन ग्रुप को यूज़ करते हुए इस तरीके से ये मेन्यू बार या नेविगेशन बार भी क्रिएट कर सकते हैं, या बटन्स का एक ग्रुप हमने यहाँ पे क्रिएट किया है, इस तरीके से आप ये भी क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। हमने जस्ट सिंपल यहाँ पे क्या यूज़ किया है, बटन ग्रुप की एक क्लास यूज़ की है जो कि Bootstrap ने डिफाइन करके दी है। आप इसको इंस्पेक्ट एलिमेंट करके यहाँ पे स्टाइलिंग देख सकते हैं कि इस बटन ग्रुप की क्लास पे Bootstrap ने कौन-कौन सी स्टाइलिंग करके दी है। अच्छा, नेक्स्ट चलते हैं, इसको आपने डिस्क्रिप्शन को पढ़ लेना है। यहाँ पे रोल का मैंने पहले आपको काफ़ी दफ़ा बताया है, एरिया लेबल का भी आपको बताया कि लेबल के लिए हम बेसिकली इसको यूज़ करते हैं। अच्छा, उसके बाद है बटन टूल बार।
ऊपर बटन ग्रुप बना था, यहाँ पे आपको एक टूल बार की फॉर्म में एक बटन ग्रुप नजर आ रहा है, ठीक है। डिफरेंट यानी कि बटन ग्रुप्स को आपस में मिला के एक टूल बार की शक्ल दी गई है, ठीक है। ये देखें, यहाँ पे ये बटन ग्रुप एक यूज किया गया है, उसके बाद बटन ग्रुप एक दूसरा यूज किया गया है, उसके बाद एक बटन ग्रुप तीसरा यूज किया गया है, ठीक है। इन तीनों को यूज करने के बाद एक क्लास यूज की गई है बटन टूल बार के नाम से। इन बटन ग्रुप्स को आपस में जब कंबाइन किया जाता है तो ये क्या बन जाता है, ये बटन टूल बार यहाँ पे आपको एक बनी नजर आ रही है। अगर मैं इसकी डेफिनेशन पढ़ता हूं तो आपको यहाँ पे नजर आ, आ जाएगा, combine sets of button groups into button toolbars for more complex components. आप क्या करें, बटन ग्रुप्स को अगर कंबाइन कर लिया जाए, पहले हमने डेफिनेशन पढ़ी थी बटन्स को कंबाइन किया जाए तो बटन ग्रुप बन जाता है, अगर बटन ग्रुप्स को कंबाइन किया जाए तो बटन टूल बार बन जाती है, जैसा कि आपको यहां पे नजर आ रही है। तीन बटन ग्रुप्स हैं, इनको आपस में अगर इकट्ठा किया जाए या कंबाइन किया जाए तो हमारे पास एक बटन टूल बार यहां पे बन जाती है। Use utility classes are needed to space out groups, buttons and more. अब यहां पे क्या करते हैं, ये हमारे पास एक बटन ग्रुप है, इसको मैं यहां से कॉपी पेस्ट करता हूं, ठीक है। ये डिव यहां पे एंड हो चुकी थी और यहां पे बी आर यूज कर लें। अच्छा जी, ये हमारे पास एक बटन ग्रुप आ चुका है, ठीक है। अच्छा, इस बटन ग्रुप को थोड़ा सा मैं डिफाइन कर देता हूं। यहाँ पे ये आपको चार बटन नजर आ रहे हैं, ठीक है। बटन और बटन सेकेंडरी सेम वही क्लासेस हैं जो हम ऑलरेडी यूज करते हैं। यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे एक बटन ग्रुप की क्लास यूज की गई है, ये आप ऑलरेडी जानते हैं। यहाँ पे एक नई क्लास आपको नजर आएगी एम आर डैश टू के नाम से, इसको बोलते हैं बेसिकली मार्जिन राइट। ये 0 1 2 3 जो साथ लिखा होता है, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आने वाले लेक्चर्स में। ये बाकायदा Bootstrap की क्लासेस हैं जो कि मार्जिन पैडिंग वगैरह के लिए Bootstrap ने नई क्लासेस डिफाइन की हैं कि आप मार्जिन और पैडिंग की वैल्यू देते हैं, आप वो वैल्यू ना दें, जस्ट सिंपल इनको यूज करें। एम आर मतलब मार्जिन राइट है और 2 कितने पिक्सल है वो हम सारा डिटेल में डिस्कस करेंगे आने वाले लेक्चर में, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा क्लासेस हैं, ये एक दो क्लासेस नहीं है मार्जिन की, पैडिंग के, और इसके अलावा कुछ मजीद सिंपल सिंगल वर्ड्स के साथ भी Bootstrap ने क्लासेस डिफाइन की हैं, उनको इंशाल्लाह हम आने वाले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। अभी फिलहाल आप माइंड में रख लें कि ये यहाँ पे मार्जिन यूज़ किया गया है, ठीक है। इसको अगर सेव करते हैं और सेव करके यहाँ पे ब्राउजर में रिफ्रेश करते हैं तो हमारे पास बटन्स का पहला ग्रुप यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। ये बटन्स का एक पहला ग्रुप बन गया है।
अच्छा, इस क्लास को अगर मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और इसको सेव करके रिफ्रेश करते हैं तो आप लोग देखिएगा कि हमारे पास फ़िलहाल कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उसकी रीज़न ये है कि अभी दूसरा मैंने बटन ग्रुप यहाँ पे डिफाइन नहीं किया, फ़िलहाल इसको यहाँ पे रहने दें। दूसरा बटन ग्रुप पहले यहाँ से कॉपी करते हैं। अच्छा जी, ये दूसरा बटन ग्रुप है, इसको यहाँ से कॉपी करें और यहाँ पे इसके साथ पेस्ट कर दें, ठीक है। इसके अंदर तीन मजीद बटन्स हैं, फाइव, सिक्स और सेवन के नाम से। इसको सेव करते हैं और ब्राउज़र में रिफ्रेश करते हैं तो हमारे पास एक दूसरा बटन ग्रुप बन जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। अब वो वाली जो क्लास मैंने यूज़ की थी एम आर टू के नाम से, इसको अगर मैं यहाँ से रिमूव करता हूँ, कंट्रोल एक्स करके सेव करें, अब रिफ्रेश करें तो आप अब आपको इसकी वर्किंग नजर आएगी, ठीक है। मार्जिन राइट, पहला जो बटन ग्रुप था उसको मार्जिन राइट दिया गया था, ठीक है। तो फिलहाल इसको मैं यहाँ पे दोबारा से पेस्ट कर देता हूँ। अब रिफ्रेश करते हैं तो हमारे पास इस तरीके से ऑटोमेटिकली मार्जिन अप्लाई हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट एक और बटन ग्रुप है जिसके अंदर जस्ट सिंगल एक बटन है, उसको हम यहाँ पे कॉपी पेस्ट करते हैं। ये हमारे पास तीन बटन ग्रुप्स आ चुके हैं, ठीक है, इस तरीके से ये तीन बटन ग्रुप्स हैं। फर्स्ट में आपको चार बटन नजर आ रहे हैं, सेकंड जो ग्रुप है उसमें आपको तीन बटन नजर आ रहे हैं और लास्ट वाला जो ग्रुप है उसमें आपको सिंगल एक बटन नजर आ रहा है। इन बटन्स ग्रुप्स को आपस में जब कंबाइन किया जाता है तो वो क्या बनता है, बटन टूल बार बनती है, ठीक है। अब मैं यहां से ये वाली लाइन जो है इसको मैं कॉपी पेस्ट करता हूं, इसको यहां से कॉपी करें और ये हमारे पास यहां से हमने स्टार्ट किया था, इसको यहां पे पेस्ट कर दें और यहां पे इस डिव को क्लोज कर दें, ठीक है, सेव कर लें। ये नेक्स्ट सेक्शन है जी इतना, ये वाला, इसको सेव करते हैं और यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो अब हमारे पास ये जो बटन ग्रुप्स आपस में कंबाइन हुए हैं ये अब कंप्लीट एक मिल के टूल बार बन गई है, ठीक है। आपने ऐसी टूल बार या पेजिनेशन वगैरह का कॉन्सेप्ट में भी आपने देखा होगा जिसमें नेक्स्ट पेज के लिए आप इस तरीके से क्लिक करते हैं, तो इस तरीके से आप Bootstrap को यूज़ करते हुए Bootstrap जो यहाँ पे हमने क्लास यूज़ की है बटन टूल बार के नाम से, उसको यूज़ करते हुए आप इस तरीके से बटन ग्रुप्स को भी आपस में कंबाइन करके कंप्लीट टूल बार की फॉर्म में इसको बना सकते हैं। यहाँ से नीचे एक लाइन इसको पढ़ते हैं, feel free to mix input groups with in. अच्छा, ये नेक्स्ट है कि आप बटन ग्रुप्स में इस तरीके से इनपुट फील्ड जो हैं उनको भी आप ऐड कर सकते हैं टूल बार को क्रिएट करने के लिए।
ठीक है, इसकी थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन आपने यहाँ से पढ़ लेनी है। ग्रुप के लिए रोल ग्रुप यूज़ किया जाता है और टूल बार के लिए रोल टूल बार यूज़ किया जाता है। अच्छा, टूल बार से मुराद बेसिकली क्या है, ये आपको यहाँ पे कुछ बटन्स नज़र आ रहे हैं, कम्बिनेशन ऑफ बटन्स। यहाँ पे ये ब्राउज़र के कुछ बटन्स नज़र आ रहे हैं, बेसिकली टूल बार्स ही होती हैं, यानी कि बटन्स का जो कम्बिनेशन होता है वो एक टूल बार बन जाती है। तो इस वजह से आपने परेशान नहीं होना कि टूल बार पता नहीं क्या चीज़ है। जहाँ पे भी आपको बटन्स का कम्बिनेशन नज़र आएगा, जैसा कि एग्जांपल मैंने दे दी है, डिफरेंट बटन्स है आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं ब्राउज़र में ये वाले, तो ये बेसिकली एक टूल बार बन जाती है। ठीक है, जैसा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में भी आपने देखी होगी या डिफरेंट सॉफ्टवेयर में आपने देखी होगी। तो फिलहाल मैं इसको यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे और मजीद बटन ग्रुप्स में देखेंगे कि कौन कौन सी क्लासेस Bootstrap ने डिफाइन करके दी हैं। किसी भी किस्म का कोई भी क्वेश्चन हो, कोई कंफ्यूजन हो, तो वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। फेसबुक का पेज है, वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। दुआओं में याद रखा करें और चैनल जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। अल्लाह।